साथियों, आज अटल सिद्धी की इस धर्ती से मैं, यूपी के युवा साथियों को, यहां के हर नागरिक को एक और आग्रह करने आया हूँ, आज अधि के बाद, हमने बराबर देखा है, आज अधि के बाद के वर्षों में हमने सबसे ज़्यादा जोर अधिकारों पर दिया है, लेकिन अब जब हम आज अधि के 75 साल के और बढ़ रहे हैं, आज अधि के दिवानों के सपनों को, आज अगर हम तोलते हैं, तो समय की मांग है, कि अब तक भले हमने अधिकारों पर बल दिया हो, लेकिन अब वक्त की मांग है, कि हमें अपने करतव्यों, अपने दाईतियों पर भी उतना ही बल देना है, ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उपी में जिस तरह कुछ लोगों ने विरोध प्रदेशन के नाम पर हिंसा की सरकारी संपति को नुक्सान पहुचाया वो अपने घर में बैठ करके एक बार खुद को सवाल पूछे क्या उनका इरास्ता सही था उनकी प्रभुत्ती योग्य थी जो कुछ जलाया गया बर्बाद किया गया क्या उनके बच्चों को काम आने वाला नहीं था इस प्रदर्शन में हिंसा में जिल लोगों की मृत्यू हुई जो सामाने नागरिक जख़भी हुए जो पुलीस वाले जख़भी हुए उनके और उनके परिवार के लोगों के प्रती पलबनम सोचें क्या बित्ती होगी और इसलिए मैं आंगर करूगा कि जूटी अप्राओं में आकर हिंसा करने वालों को सरकारी संपति तोड़ने वालों को मैं बहुत आंगर से कहना चाहूंगा कि बहतर सडक बहतर ट्रांस्पोर्ट सिस्ट्रिम उत्तम सिवर लाइन नागरीकों का हक है तो इसको सुरक्षित रखना साफर सुथरा रखना भी तो नागरीकों का दाईत्व है हक और दाईत्व को हमें साथ साथ और हमेशा याद रखना है उत्तम सिख्षा सुलब सिख्षा हमारा हक है लेकिन सिख्षा के संस्तानों की सुरक्षा सिख्षकों का सम्मान ये हमारा दाईत्व भी है चिकित्सा सुभीता हमारा हक है लेकिन डॉक्टरों का सयोग और सम्मान करना हमारा दाईत्व भी है सुरक्षित माहोल मिलना हमारा हक है लेकिन सुरक्षा के लिए जिम्मेदार, पुलिस तंत्र के काम को सम्मान देना यहर नागरी का दाईत्व है हक की एक मर्यादा है, दारिया है, उसका एक दायरा है, सीमा है लेकिन दाईत्वकी कर्तव्य की भावना बहुती व्यापक है